जय माता दी, जय श्री राम। साथियों, हम महिषासुर मर्दिनी स्तोत्र के श्लोकों का, छंदों का अर्थ देख रहे हैं। पहले तीन भाग आपने जरूर देखे होंगे, उसमें एक से लेकर के बारहवें छंद तक हमने समझाया है अर्थ क्या है उसका। आज हम देखेंगे तेरहवें छंद के बाद महिषासुरमर्दिनी, महिषासुर राक्षस को मारने वाली, मर्दन करने वाली, रम्य, रमणीय, सुंदर, अच्छे, कपर्दिनी, जटाजूटधारी, पर्वतराज शैल सुते पुत्री, पर्वतराज हिमालय की पुत्री जो सुंदर जटाजूटधारी है और महिषासुर को मारने वाली हैं, हे देवी आपकी जय हो, जय हो। इस तरह से इसका भाव है, उनके गुणगान किया जा रहा है देवी का। अब यहाँ पर हम देवी जी का एक जो स्वरूप है उसको और आगे बढ़ा रहे हैं, उसकी वंदना कर रहे हैं। गजराज, गजराज का मतलब होता है हाथी। पते स्वामिनी, पति मतलब स्वामी होता है, यहाँ पर क्योंकि देवी है इसलिए स्वामिनी बोला गया, हाथियों की स्वामिनी। अब देवी की जो सेना है उसमें शेर है, दूसरी जो गणिकाएं हैं, चतुरंगी सेना है, हमने पिछले वाले श्लोक में देखा था। तो उसमें अब यहाँ पर जो हाथी हैं उनके, उनके बारे में कहा जा रहा है अविरल गंड। हाथी भी कैसे हैं, ऐसे नॉर्मल वाले नहीं हैं, मदमस्त हैं, बढ़िया एनर्जी, फुल ऊर्जावान, पुष्ट बलशाली हाथी हैं, तो उनका यहाँ पे वर्णन किया जाता है। अच्छा, ऐसे हाथियों की एक विशेषता होती है कि जब हाथी अपने फुल फॉर्म में होता है, यौवन में होता है, ऊर्जावान होता है, तो उसका जो कपोल और ये जो कनपट्टी होता है उसके पीछे एक प्रकार का लसलसा एक द्रव बहता है, जैसे पसीना बहता है ना हमारे, वैसे हाथी के बहता है। उस मद को देख करके आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हाथी जो है वो बिल्कुल बढ़िया फुल फॉर्म में है विध्वंस करने के लिए, क्योंकि देवी जी की सेना का सेनापति है वो, सेना में शामिल है वो, हाथियों का एक झुंड है। तो इस प्रकार से देवी जी की वंदना करते समय उनकी भी उल्लेख यहां पर की जा रही है। अविरल, अविरल का मतलब हो गया लगातार, सतत। गंड, गंड का मतलब होता है जो हाथी का कपोल है, कनपट्टी वाला भाग, उसके पीछे का हिस्सा, ये चीज गंड कहलाती है। हाथी के कपोल, सिर या कनपटी आप बोल सकते हैं, कपोल के पीछे, वहां से गलन, मद, मेदुर, तीन शब्द हैं यहां पे। गलन, गलन का मतलब होता है टपकता हुआ या चूता हुआ। गलन, टपकता हुआ, टपकता हुआ। मद, वैसे तो मद का मतलब होता है नशा होता है, पर हमेशा नशा नहीं है। अगर कोई चीज अपने फुल फॉर्म में है, एनर्जी में है, तो मस्त रूप में है आप कह सकते हैं, तो वो जो द्रव बह रहा है उसको आप कह सकते हैं मद। मेदुर, मेदुर का मतलब होता है स्निग्ध, स्निग्ध और चालू लैंग्वेज में बोलेंगे तो लसलसा, लसलसा जैसे शहद टाइप का हुआ, जैसे कि थोड़ा थिक गाढ़ा द्रव होता है लसलसा, उसको कहा जाता है मेदुर। मत, मद मस्त होना, मद मस्त होना, मद में, नशे में, या कोई एक प्रेरणा मिल गई हो उसमें भी मस्त हो जाते हैं लोग। भगवान में दिल लग गया उसमें भी मस्त मस्त हो गया, आनंद आ गया। मद का मतलब नशा और मद का मतलब नशा, मदमस्त मतलब आनंद हो जाना, फिर किसी चीज की सुध नहीं है। मत का मतलब होता है मद में चूर, मस्त हो जाना। मतंग मतलब हाथी, ऐसे हाथी जो कि फुल ऑफ एनर्जी हैं, मदमस्त हैं, जिनके गंड से लसलसा द्रव बह रहा है, जिसको देख करके ये पता चल जाता है कि ये हाथी बड़ा ऊर्जावान है, यौवन में है। ऐसे हाथियों की आप क्या है, उनकी अधिपति है, उनकी स्वामिनी है। त्रिभुवन, तीनों लोक, तीनों लोक कौन कौन से हैं? पाताल, धरती और आकाश, इनको तीन लोक बोला जाता है। भूषण, भूषण का मतलब होता है आभूषण। आभूषण श्रृंगार करने के लिए कोई चीज जब अगर अच्छी है, उसकी सुंदरता बढ़ाने के लिए आभूषण पहनाए जाते हैं। आभूषण भूत अगर हम बोलेंगे तो आभूषण भूत का मतलब ये हो गया कि आभूषण स्वरूप, सुंदर स्वरूप जिसको आप बोलेंगे आभूषण भूत, आभूषण भूत। कलानिधि, कलानिधि मतलब चंद्रमा, विभिन्न कलाएं, कभी प्रथमा, कभी द्वितीया, कभी तृतीया, चतुर्थी, इस तरह से कलाएं बदलती हैं, रूप बदलते हैं चंद्रमा के। हर दिन अलग-अलग रूप में आपको चंद्रमा नजर आता है। निधि मतलब खजाना, तो चंद्रमा जो है वो कलाओं का खजाना है, ऐसा बोला जाता है। कलानिधि, रूप, स्वरूप, पयोनिधि, सागर, समुद्र, पयोनिधि समुद्र, पयोनिधि राज, समुद्र हो गया पयोनिधि। पयोनिधि मतलब जल जो देवता है, जहां पे अथाह जल संचित है, उसकी राज मतलब उसकी स्वामिनी। सुते पुत्री। अब यहां पर ये जो आया सागर पुत्री, समुद्र की पुत्री कौन है? महालक्ष्मी। आपको पिछले वाले उसमें मैंने आपको बताया था कि लक्ष्मी जी जो हैं वो सागर मंथन से उत्पन्न हुई हैं, तो लक्ष्मी जी के रूप की आराधना भी की जा रही है कि जो तीनों लोक में सुंदर हैं, चंद्रमा के जैसे कलावान हैं, इस प्रकार महालक्ष्मी का इनका रूप है। ऐ मतलब हे, सुदति जन, दति का मतलब ऐसे दांत होता है, पर सु मतलब अच्छा और दतिजन, सुदतिजन मतलब मुख के लिए भी बोला जाता है। यहां पर जो है वो सुंदर मुख वाली आप इसको बोल सकते हैं, सुंदर मुख वाली, सुदतिजन इसको कहा जाएगा, सुंदर दांतों वाली। अब दांत मतलब मुख वाली, ऐसा। लालस, मानस, लालस का मतलब होता है अनुराग हो जाना, किसी से आसक्त हो जाना, लालसा हो जाना, अनुराग हो जाना लालस कहा जाता है, अनुराग। मानस, मानस का मतलब होता है मन से, शिव की मानस पूजा मानसिक रूप से, मानस का मतलब होता है मन से। मोहन, मोहन मन को मोहित करने वाले को मोहन कहा जाता है, मुग्ध करने वाले को मोहन कहा जाता है। मन, मन को मोहित करना, प्रसन्न करना, मोहने वाला, मोह, मोहन करने वाला, इसको कहा जाता है मोहन।
मनमथ, मनमथ राज कामदेव, कामदेव का भी एक नाम है कामदेव। सुते मतलब पुत्री, इनकी सुंदरता का वर्णन इस प्रकार से किया जाता है क्योंकि देवी जी हैं तो कामदेव को सुंदरता का सर्वोच्च देव कहा गया है। उनकी पुत्री, उनकी पुत्री सुंदर मुख वाली, मन को मोहने वाली, मन में अनुराग उत्पन्न करने वाली ऐसी देवी है। जय जय हे महिषासुरमर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते। तो इस छंद का अर्थ क्या निकला? हे गजेश्वरी, गजराजों की स्वामिनी, ऐसे गज जिनके कानों से जो गलगंड है पीछे वहां पे मद निकलता रहता है, मतलब मदमस्त हाथी हैं, अत्यंत ऊर्जावान है। तीनों लोकों के जो आभूषण हैं, आभूषण श्रृंगार के लिए उपयोग करते हैं, वो है चंद्रमा। उनकी कलाओं के समान कांतियुक्त रूप सौंदर्य से सुशोभित सागर राज की पुत्री महालक्ष्मी जी, वो आप ही का रूप हैं। सुंदर मुख और मुस्कान वाली स्त्रियों को पाने के लिए मन में मोह उत्पन्न करने वाली मनमथ मतलब कामदेव की पुत्री के समान, कंदर्प मतलब कामदेव के समान, और महिषासुर का मर्दन करने वाली हे पर्वतराज की पुत्री, आपकी जय हो, जय हो, जय हो। इस प्रकार का भाव है। चौदहवा छंद देखिए, देवी जी की वंदना की जा रही है। कमल दल, कमलों का समूह, सुंदर सुंदर जो कमल के पुष्प होते हैं, बहुत सारे समूह उनका। अमल, अमलाम, विशुद्ध, पवित्र, निर्मल, अगर आप बोले तो इसको निर्मल, सौम्य, कोमल कांति। कोमल मतलब सुकोमल, मृदुल, और कांति का मतलब होता है प्रभा, लाइट, प्रकाश की किरण, चमक। कांति का मतलब चमक भी होता है, चमक। कला कलित, कला कलित का मतलब क्या निकला? जैसे चंद्र, चंद्रमा की कलाएं होती हैं, अनेक अनेक रूप होते हैं, उस प्रकार की रूप बदलना और एक सौम्यता होना, इस तरह से दोनों का समावेश यहां पर कला कलित का कहा जाता है। अमल, अमल का मतलब मैंने आपको बताया था, पवित्र भी होता है, निर्मल भी होता है, पवित्र। भाल लते, भाल का मतलब होता है मस्तक, ये जो पोर्शन होता है मस्तक का अग्रभाग, भाल लते, इसका मतलब हो गया कि जो मस्तक का अग्रभाग है वहां पर इतना कांति युक्त है, इतना ललाट, इसको बोलते हैं आप ललाट, इतना कांति युक्त है जो कि कमल दल की आभा लिए, कोमल प्रभा लिए, विभिन्न प्रकार की कलाओं युक्त देवी जी का माथा है। सकल समस्त विलास, सकल संपूर्ण, विलास का मतलब होता है लग्जरी में जीना, विलासता जिसको कहते हैं ना हम, भाई घर में सारी सुविधाएं हैं, कोई कष्ट नहीं है, गर्मी है तो आपने एसी चला लिया, ठंडा पानी रेफ्रिजरेटर से पी लिया, ठंडी है तो हीटर जला लिए, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा में जो चीज़ें होती हैं, एक मूल चीज़ें होती हैं, खाना खाना मूल है, सांस लेना मूल है, पानी पीना मूल है, परंतु जो बाकी चीज़ें होती हैं जो जीवन को सुख देने वाली होती हैं उनको विलास कहा जाता है। तो विलास कला का मतलब क्या हो गया? मनोविनोद करना, हंसना, क्रीड़ा करना, ललित कलाएं, इस प्रकार को विलास कला इसको जोड़ करके देखा जाएगा। मनोविनोद करना, हंसी मजाक करना। सबसे पहले इंसान का पेट भरता है, पेट भर जाए उसके बाद में फिर उसको मस्ती चढ़ती है, मस्ती सूझता है। तो विभिन्न प्रकार की विलासता की चीज़ें जो है। निलय, निलय का मतलब होता है आवास, रहना, आश्रय, आश्रय स्थली। और क्रम का मतलब होता है चाल, आगे बढ़ना। यहाँ पर तो आश्रय स्थल को आप बोलते हैं और क्रम को आप बोलते हैं, चलने को बोलते हैं चाल। यहाँ पर जो अलग मीनिंग आ रहा है इसका वो ये आ रहा है। केली, केली का मतलब होता है क्रीड़ा करना, खेलना। केली का मतलब होता है खेलना, क्रीड़ क्रीड़ा करना, खेलना। चलत, चलत मतलब गतिशील, चलना। चलत कुंडलम भ्रू सुनेत्रम विशालम, कुंडल जो है वो हिल रहे हैं शिवजी के कानों में। चलत कुंडलम भ्रू सुनेत्रम विशालम, नेत्र बड़े बड़े हैं, शिव रुद्राष्टक में आती है ये लाइनें। तो हिलते हुए, चलते हुए। फिर आता है कलहंस। कलहंस का मतलब होता है कुल के हंस, राजहंस अगर आप इसको बोलेंगे तो राजहंस आप बोल सकते हैं, मतलब श्रेष्ठ कोटि के। और कुले का मतलब होता है समुदाय, कुल, कुल, समुदाय, खानदान जिसको आप बोल सकते हैं। समस्त, सकल का मतलब सारे।
समस्त। अभी मैं इसका अर्थ इसके साथ बताता हूं आपको। अलीकुल संकुल, अलीकुल का मतलब होता है, अली का मतलब होता है भौरा, भ्रमर, भुन करके जो बागों में उपवन में घूमता है, भंवरा, अली, भ्रमर। अली कुल संकुल, संकुल का मतलब होता है समूह, कुल भ्रमों, भ्रमर भौरों के जो कुल का समुदाय का जो समूह है उसको आप बोलते हैं। कुवलय मंडल, कुवलय नीलकमल के लिए बोला जाता है। मंडल का मतलब होता है इकट्ठा समूह जिसको बोलते हैं, तो आप इसको यहाँ बोल सकते हैं नील कमल, नील कमलों का झुंड, समूह, मंडल, ऐसा बोल सकते हैं। नील कमल, कमल एक तो बहुत पवित्र है और उस पर भी नील कमल है, तो बड़ा ही स्निग्ध आभा लिए, कांति लिए नील कमल होता है। मौली मिलद बकुल लाली कुले, इसका मतलब इसको ब्रेक करना पड़ेगा। मौली का मतलब होता है चोटी, मौली सिर की चोटी आप बोल सकते हैं इसको, सिर या चोटी। मिलद मतलब सघन, घने, मिलद घना, dense, it is called dense. Bakul, Bakul मतलब बकुल, मौलीश्री जो होती है एक पुष्प है, बड़ा ही सुंदर, मौलीश्री के फूल, मौलीश्री के पुष्प। और अलीकुले, अलीकुले का मतलब भ्रमरों जो भंवरे हैं, बकुल अलीकुले भंवरों का झुंड, वही सेम जो वहां पर है, भंवरों का समूह, भंवरों का झुंड जिसको आप बोल सकते हैं। अब इस पूरे इसका मतलब ये हुआ कि देवी जी के स्वरूप का, उनकी कांति का वर्णन किया जा रहा है। अगर आप ऊपर से देखेंगे तो क्या निकलेगा, जिनके मस्तक पर, भाल पर कांति यानी चमक है, कमल दल पंखुड़ी, पंखुड़ियां जो हैं उनके समान, मतलब स्निग्ध है, सुंदर है, पवित्र विशुद्ध मृदुल प्रभा है, कांतिमय है, हंसों के समान जिनकी चाल है, जब वो चलती है हंस के समान वो चलती हैं, और जो सभी कलाओं व ललित कलाओं का आश्रय स्थल है, मतलब जितनी भी कलाएं हैं, नाचना, गाना, क्रीड़ा करना, खेलना, देवी जी उनका एक आश्रय स्थल है, मतलब वो भी उसमें आनंद उठाती हैं। जिनके घने घने नील कमल जैसे बालों में भंवरों के समूह गुंजन करते हैं, जिनकी केश राशि कुमुदिनी के पुष्प और बकुल के पुष्पों से सुशोभित है, उन महिषासुर मर्दिनी, महिषासुर को मारने वाली, जिनके जटाजूट धारी है, सुंदर जटाजूट धारी हैं, पर्वतराज की पुत्री है, उनकी जय हो, जय हो, जय हो। इसका पूरा इस तरह से अर्थ निकला। पंद्रहवां छंद आ गया। देवी जी की जो क्रीड़ाएं हैं, मनोहारी उनकी जो रचनाएं हैं, लीलाएं हैं, उनका वर्णन हो रहा है। कर मतलब हाथ, हाथ में मुरली, रव, बांसुरी। मुरली का मतलब होता है बांसुरी। कृष्ण भगवान भी बांसुरी बजाते हैं, मुरलीधर उनको कहा जाता है। और रव का मतलब होता है स्वर, आवाज। वीजित, कूजित, ये शब्द भी पहले आ चुका है। वीजित का मतलब होता है निकालना, मुरली से जो स्वर निकला उसको वीजित बोले जाएंगे। वैसे तो वीजित का मतलब होता है त्याग करना, छोड़ देना, परंतु यहाँ पर मुरली है इसलिए यहाँ पर उसका जो स्वर है वो निकल रहा है, उसको कहा गया है विजित। कूजित का मतलब होता है जैसे कोयल जो है वो कूजित, कुहू कुहू की आवाज़ निकालती है तो गुंजित होती है, आवाज़ निकली हुई आवाज़ है, तो इसको आप बोल सकते हैं कूजना, कुकू की आवाज़ होती है, कुहू कुहू की आवाज़ होती है, पर यहाँ पर बांसुरी की आवाज़ बोला जाएगा। लज्जित, लज्जित का मतलब होता है शर्मा जाना, लज्जा हो जाना। मतलब देवी जी जब बांसुरी बजाती हैं तो कौन, कोकिल कौन, कोयल भी शर्मा जाए, इस तरह का यहाँ पे भाव आया है। मंजू मतलब सुंदर, मंजू का मतलब मंजू मते सुंदरता युक्त, सुंदरी इसको कहा जाएगा। सुंदरता युक्त मतलब यहाँ पे आप देवी जी को सुंदरी की संज्ञा दी जा रही है उनके रूप सौंदर्य को देख करके कि वे जब बांसुरी बजाती हैं तो उसकी आवाज़ से कोयल भी शर्मा जाती है। मिलित, मिलना, इकट्ठा होना, मिलना। पुलिंद, ये एक जनजाति होती है, लोग कहते हैं ऐसा कि ये भील जनजाति जो होती है उसको ही पुलिंद कहा जाता है। जनजाति, जनजाति का मतलब होता है जो जंगलों में रहती है। मनोहर गुंजित, मन भावन, गुंजन करना, ये आप समझते हैं जैसे भंवरे की गुंजन होती है। रंजित शैल, अब यहां पर जो भंवरे हैं, पुलिंद का एक मतलब भंवरे भी होता है, भंवरे की जो गुंजायमान है, और पुलिंद का मतलब है पुलिंद जाति की जो स्त्रियां हैं वो जब वो गा, गीत गाती हैं उन गीतों का जो गुंजन होता है। रंजित, रंगना, रंगा हुआ, कलरफुल होना। शैल, शैल का मतलब पर्वत। निकुंज गते, निकुंज का मतलब होता है घर, नि निकुंज एक उपवन में अगर आपका घर है, कुंज बिहारी जो बोलते हैं ना हम, कुंज बिहारी मतलब उपवन में विचरण करने वाले, और निकुंज का मतलब होता है आश्रय होना। तो उनका जो आश्रय है, आश्रय स्थली जो है वो उसके बारे में कहा जाता है। पर्वत पे रहने वाली हैं, पर्वत पे रहने वाली हैं। निज गण भूत, निज का मतलब होता है अपने, गण मतलब यहां पर सेवक, भूत मतलब लोग। भूत का मतलब एक वो भी होता है क्योंकि भूत और पिशाच शिवजी के गण हैं, तो देवी जी के भी गण हैं, भूत पिशाच आदि जो है अपने जो गण हैं उनके साथ में। महाशबरी गण, महा मतलब बड़े, शबरी वही जो रामचंद्र जी को जिन्होंने बेर खिलाए थे, शबरी के जूठे बेर ऐसा बोला जाता है। तो शबरी जो थी वो भील जाति की थी, तो उस समुदाय के जो लोग हैं शबरीगण, भील समुदाय के जो लोग हैं उनको शबरीगण बोला गया, महाशबरीगण। सद्गुण संभ्रत, सद्गुण मतलब अच्छी आदतें जो हैं, अच्छे गुणवान हैं वो लोग, अच्छे गुण होना। संभ्रत का मतलब होता है सुसज्जित, सज्जित, संपन्न, अगर आप बोले तो संपन्न। केली तले आमोद प्रमोद, मैंने आपको बताया था केली का मतलब, तो केली तले का मतलब है जो आमोद प्रमोद में रत हैं, गाने बजाने में जो मग्न हैं। आमोद प्रमोद, विभिन्न कलाओं में रत, मग्न।
फिर आखिरी लाइन वही आ गई महिषासुरमर्दिनी का। तो इसका अगर आप समेकित रूप से टोटल अर्थ देखेंगे तो हे प्रीति का भाव रखने वाली स्नेहमयी करुणामयी मैया, जिनके हाथों में जो मुरली है उससे जो ध्वनि निकलती है उससे कोयल की आवाज़ भी लज्जित हो जाती है, जो खिले हुए फूलों और रंगीन पर्वतों में उपवनों में विचरती हैं, जो भील समुदाय की जो स्त्रियां हैं, जो मनोहर गीत गाती हैं, जो सद्गुणों से संपन्न हैं, शबरी जाति की जो स्त्रियां हैं उनके साथ खेलती हैं, उनके साथ क्रीड़ा करती हैं, महिषासुर का मर्दन करने वाली रमणीय जटाजूटधारी पर्वतराज की पुत्री, आपकी जय हो, जय हो, जय हो, जय हो। सोलवा छंद देवी जी की सुंदरता, उनके पहनावे, उसके ऊपर वर्णन किया जा रहा है। एक एक शब्द का मतलब समझते हैं। कटी तट पीत, कटी तट का मतलब होता है कमर, कमर, कमर। पीत का मतलब होता है पीला, पीतांबर, पीले रंग के वस्त्रों को पीतांबर बोला जाता है। दुकूल, दुकूल का मतलब होता है जो उत्तरीय है उसकी भांति पहने जाने वाला कोई रेशमी वस्त्र है, दुपट्टा के जैसा अगर आप बोल सकते हैं, उत्तरीय वस्त्र के जैसा। विचित्र, अनोखा, विचित्र का मतलब हो गया अनोखा। वस्त्रों का, आंखों का, चेहरे की सुंदरता का ये एक बड़ा ही कॉमन सा ट्रेंड है, हर किसी भगवान के लिए इनका वर्णन किया जाता ही जाता है। मयूख, दीप्त, दीप्ति जिसको आप बोल सकते हैं, प्रकाशित, किरण, किरण भी आप इसको बोल सकते हैं। मयूख। तिरस्कृत मतलब छिपाती हुई, तिरस्कार करना, छोड़ती हुई, निष्प्रभ करती हुई, छोड़ना, अपमान करके छोड़ना तिरस्कृत होता है वैसे तो, पर यहां पे छोड़ना कहा जाएगा। चंद्र रुचे, चंद्र का मतलब चांद, चंद्रमा, चंद्र रुचे का मतलब यहां पे क्या हुआ, जो कि सूरज की प्रभा को भी निष्प्रह कर दे। निस-, चंद्र रुचे का मतलब हो गया सूर्य की आभा को मात करने वाली, मात देने वाली, मात देने वाली, मात देना। ठीक, आगे क्या देखेंगे? प्रणत। प्रणत का मतलब होता है प्रणाम करना, झुकना। प्रणत प्रणाम करने का भाव है, प्रणाम करना। सुरासुर, सुर मतलब देव प्लस असुर मतलब राक्षस, दोनों मिलाकर के सुर और असुर दोनों। मौली, मौली का मतलब होता है मस्तक, सिर, सिर। मणि स्फुर, मणि जो आप समझते हैं रत्न, मूल्यवान जो मणियां होती हैं वो रत्न। स्फुर्द, स्फुरद, स्फुरद का मतलब पहले भी आ चुका है, जिसमें से आभा निकलती है, जिसमें से किरणें निकलती हैं, जिसमें से रोशनियां निकलती है, स्फुरण, प्रकाशित आप बोल सकते हैं। यहां पे मैंने आपको समझाया था एक बार। अंशुल, अंशुल का मतलब किरणें, किरण। सन्नक, सन्नक का मतलब नख, नख का मतलब होता है नाखून, नाखून। चंद्र रुचे, जैसे सूर्य को मात देना, चंद्रमा की प्रभा को मात देना, रुचिकर, रुचिकर होना, चंद्रमा के समान रुचिकर होना। यहां पर इसका मतलब इससे थोड़ा सा लगाएगा, चंद्रमा समान, चंद्रमा के समान रुचिकर, चंद्रमा के समान रुचिकर। जित, जित का मतलब जीतना, विजय पाना, जितेंद्रिय बोला जाता है ना, जिन्होंने इंद्रियों को जीत लिया हो। कनक का मतलब होता है स्वर्ण, सोना। कनकाचल स्वर्ण पर्वत, कनकाचल का मतलब हो गया स्वर्ण पर्वत, इसको कहा जाता है। सुमेरु पर्वत जो, जो होता है उसको सोने का पर्वत कहते हैं। तो सबसे पवित्र, सबसे सुंदर सुमेरु, सुमेरु पर्वत जिसको कहा जाता है। मौली मर्दोर्जित, मौली का मतलब हो गया शिखर, मदोर्जित, मदोन्मत, मद में चूर। शिखर को जिसने उस पर्वत के शिखर को मद में चूर होने, मदोर्जित का मतलब हो गया मद में चूर।
मद में चूर। निर्भर, निर्भर गुंजित, निर्भर, निर्भर कुंजर, निर्भर कुंजर का मतलब हो गया, निर्भर का मतलब हो गया पूर्ण रूप से जोर से, जैसे गरजता है ना कोई इंसान, गर्जना आप बोल सकते हैं, और हाथी है तो चिंघाड़ना बोल सकते हैं, है ना, गर्जना, गर्जना। और कुंजर, कुंजर का मतलब क्या हुआ? कुंजर का मतलब हुआ हाथी, एलिफेंट, हाथी, किसको कहा गया? हाथी। तो ये गर्जना फिर क्या हो जाएगी? चिंघाड़ना हो जाएगी, क्योंकि हाथी आ गया तो हाथी जो होता है वो चिंघाड़ता है। कुंभ कुचे, कुंभ का मतलब होता है मटका, कुचे वक्षस्थल, तो यहां पर बड़े शब्द आप कह सकते हैं, और कुचे का मतलब हो गया वक्षस्थल। देवी जी के रूप सौंदर्य का वर्णन किया जा रहा है। अब इसका पूरे इस छंद का अर्थ क्या निकलेगा? जिनकी चमक से चंद्रमा की रोशनी भी फीकी पड़ जाए, ऐसे सुंदर रेशम के वस्त्रों से जिनकी कमर सुशोभित है, देवताओं और असुरों के सर झुकने पर उनके मुकुट की मणियों से देवी जी के पैर के नाखून चमकते हैं, चंद्रमा की भांति दमकते हैं, और जैसे सोने के पर्वतों को जीतने वाले मदोन्मत्त हाथी जब चिंघाड़ते हैं, उस तरह से देवी की जो वक्षस्थल है वो बहुत उन्नत है। महिषासुर को मारने वाली रम्य जटाजूटधारी पर्वतराज की पुत्री आपकी जय हो, जय हो, जय हो। कुछ ऐसा भाव यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है।